चूँकि प्राकृतिक चीज़ें हैं तो इसको डिकम्पोज होने का टाइम ज़्यादा लंबा लग जाएगा। फिर भी हम लोग चाहेंगे कि आपको एक ऐसी तरकीब बता दें कि बिल्कुल आसानी से ये सारी चीज़ें बन जाए।
तो गाय के गोबर का खाद कैसे बनता है? हम जनरली क्या करते हैं, सूखा गोबर लेके आए और बस कूटा और हमने उठा के डाल दिया सीधा गमले में। क्या ये सही तरीका है या फिर कोई और तरीका है बनाने का? तो आज का वीडियो इसी के बारे में है। आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं कि इतने सारे गाय का जो गोबर है वो Pravin Mishra जी का अपना जो खेत है उन वहाँ स्टोर किया हुआ इन्होंने, और बड़े अच्छे तरीके से इस वीडियो में बताएंगे कि आखिर गाय के गोबर का खाद बनता कैसा है, एग्जैक्ट तरीका जो कि अभी तक मेरे को नहीं दिखा है कि कहीं भी किसी ने भी इसका एग्जैक्ट तरीका बताया हो कि आखिर गाय के गोबर का खाद कैसे बनता है। तो आज का वीडियो इसी के बारे में होने वाला है। तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से बताया है, ट्रस्ट मी बहुत अच्छे तरीके से बताया है। अगर कोई सवाल है तो आप इनसे पूछ सकते हैं, इनका फ़ोन नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और ऑनलाइन ट्रेनिंग के, के जो क्लासेस हैं लॉकडाउन में जो स्टार्ट हुआ था वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है, तो आप उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सम्मानित नागरिकों नमस्कार, उपस्थित हूँ Delhi Dudes चैनल पर आप सभी के समक्ष नई नई जानकारियों का एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन को लेकर। बहुत समय में ये बातें चलती है कि हम गोबर से खाद कैसे बनाएंगे। शहरी जीवन में गोबर का उपलब्धता, गोबर की उपलब्धता बहुत ही आसान तो नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी चूँकि हमारा टच और सेंटीमेंट इन्हीं सारी चीज़ों में बसता है तो हम इन्हीं सारी चीज़ों में अपने आप को इंजॉय करते हैं। आपने एक सुना होगा I like it, I like it इस तरह का एक शब्द है जब बहुत ज़्यादा कोई परेशानी आए, बहुत ज़्यादा कोई झंझट आए और बहुत ज़्यादा चुनौती आए और उसके बाद भी आपके मुंह से निकले I like it, तो समझिए कि हम किस तरह से जीवन जीते हैं। शहर में गोबर को उपलब्ध कराना भी इसी तरह की एक फितरत है। और ये देखिए हमने एक ताज़ा गोबर मंगाया हुआ है और साथ में इधर आपको दिखा रहा हूँ कि अब हमारा गोबर लगभग इस फॉर्मेट तक पहुँच चुका है कि अब खाद में ये कन्वर्ट होने वाला है। दस पंद्रह दिन के अंदर ये खाद में बिल्कुल कन्वर्ट हो जाएगा। और हम इसे बनाते कैसे हैं इसी बात पर आज का ये वीडियो हम आपको बताने जा रहे हैं। संदेश हमारा आप ध्यान से सुनेंगे और अपने भी यदि उपलब्ध हो तो बना लेंगे। जी, बहुत समय में ये बात चलती है कि क्या मैं ताज़ा गोबर बिल्कुल लेके आ रहा हूँ कहीं से और इसको खाद बनाया जा सकता है, तो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ कि बिल्कुल ताज़ा गोबर से आप खाद नहीं बना सकते हैं। जब भी आप कभी गोबर को मंगाएंगे तो आपको इस गोबर को मंगाने के बाद लगभग पंद्रह दिन इसे पानी में मॉइस्चर बना के इसको रखना होगा।
और जब ये इसके साथ मीथेन गैस इसकी रिलीज़ हो जाएगी फर्स्ट लेयर में, इसके बाद इस पर आप माइक्रोब्स को डालेंगे। माइक्रोब्स के बिना ये गोबर का खाद बहुत आसानी से बहुत जल्दी तो नहीं बनेगा, लेकिन चूँकि प्राकृतिक चीज़ें हैं तो इसको डिकम्पोज होने का टाइम ज़्यादा लंबा लग जाएगा। फिर भी हम लोग चाहेंगे कि आपको एक ऐसी तरकीब बता दें कि बिल्कुल आसानी से ये सारी चीज़ें बन जाए। तो आइए इसी के बारे में जानते हैं कि क्या कुछ चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी है, तो उसी के बारे में बात हो रही है। सबसे पहले तो जब भी आप कभी गोबर लाएंगे तो आप उस गोबर को इस तरह से पिरामिड बनाएंगे। एक ये इस तरह से आपको बनाना होगा, नीचे से ऊपर की ओर ऐसे आपको बनेगा। ये देखिए स्लोप। इसको बनाने का जो रीज़न है वो ये है कि जो गैस है वो यहाँ से रिलीज़ हो जाएगी, जो एक्स्ट्रा मीथेन गैस है वो यहाँ से रिलीज़ हो जाएगी। कभी भी आप गोबर में यदि इस तरह से हाथ डाल के देखेंगे तो काफ़ी गर्माहट महसूस होगी। तो आप समझिए कि यदि इसमें कोई माइक्रोब्स हमने डाला है और वो माइक्रोब्स भी यदि इतनी गर्माहट में सर्वाइव नहीं करेगा तो हमने इसका माइक्रोब्स को इसके जो अपने प्राकृतिक जो गर्माहट है उसको कम करना है। तो ऐसे करके हम रख देंगे और इसी में हम पानी लगातार डालते रहेंगे। चूँकि हम बड़े लेवल पर करते हैं, फिर भी मैं चाहूँगा आपको छोटे लेवल पर इस तरह से बता दें कि आप आसानी से कर सकें। मॉइस्चर मेंटेन कीजिए और ये मॉइस्चर लगभग 50% से ज़्यादा का होगा। यदि ये आपका ड्राई होने लगा, गोबर सूखने लगा, तो आप समझिए कि इसके जो अंदर की जो चीज़ें हैं वो इसमें से ख़त्म होने लगेगी। अब इसके बाद का जो प्रोसेस है उसको आप ध्यान से समझिए कि क्या करना है। बिल्कुल ही आसान है। आपको गौमूत्र लेना है, ठीक है, गौमूत्र लेना है। आप यदि आप 10 किलो के रेशियो पर जा रहे हैं तो उस पर मैं बता रहा हूँ, आप 1 लीटर तक गौमूत्र ले सकते हैं, 100 ग्राम तक आप बेसन ले सकते हैं। ये बेसन है, 100 ग्राम तक बेसन ले लीजिए और ये आप 100 ग्राम तक गुड़ ले लीजिए। इनको आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए और 1 लीटर पानी भी आपको डालना है इसमें। 10 किलो की मात्रा में बता रहा हूँ कि आपको 10 किलो गोबर लेना है, 1 लीटर पानी लेना है, 1 लीटर गौमूत्र लेना है, 100 ग्राम बेसन लेना है और 100 ग्राम गुड़ लेना है। इनको आप इस तरह से अच्छे से मिला लीजिए। जब आपने मिला लिया और यह आपका लगभग 15 दिन पुराना बन गया और 15 दिन के बाद आप इसको इस तरह से छिड़काव कीजिए। यदि बड़े लेवल पर आप कर रहे हैं तो किसी ड्रेंचिंग वाले जो आपके आते हैं फवारे उसमें से कर सकते हैं, हजारा बोलते हैं उसमें से भी कर सकते हैं, ऐसे करके पानी भी आप दे सकते हैं। बिल्कुल इसे बनाइए और ये मॉइस्चर अब 70% के करीब हो जाएगा।
सत्तर परसेंट मॉइस्चर आपको मेंटेन करना है और यह प्रक्रिया आपको हफ्ता में दस दिन में एक बारी करना है और यह लगभग साठ से सत्तर दिन के बाद पूरा गोबर का खाद में कन्वर्ट हो जाएगा। बीच बीच में आपको इसे चलाना है, ऐसा नहीं कि आप सिंपल ऐसे ही छोड़ देंगे, ऐसे करके बीच बीच में आपको जब भी आप दूसरी बारी पानी चलाएंगे उसके पहले आपको इस तरह से आपको चलाना है, ऊपर नीचे करना है। और पूरा यदि ये फैल भी रहा है तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि हमने इस पर जो गर्माहट थी, इसकी मीथेन गैस थी, उसको एक ऐसे पिरामिड बना के ये निकाल दिया है। अब हम आपको दिखाते हैं कि हम अपने यहाँ तैयार जो करते हैं वो इस तरह से हमारी तरकीब है और ये हमारा ये मिक्स बना हुआ है। अब ये हमारी ये चीज़ें लगभग कंप्लीट होने पर है, तो हमने इसको फैला भी दिया है। शुरुआत दौर से अभी कंप्लीट होने के पोजीशन तक है। तो इस तरह से हम इस पर छिड़काव करते रहते हैं, ये पूरा पानी जो बना रखा है वो डालते रहते हैं। प्राकृतिक चीज़ प्राकृतिक तरीके से डिकम्पोज करके और बिल्कुल खाद में कन्वर्ट करना, और इसी खाद की जब ज़रूरत आपके भी छत तक हो तो आप रुख कर सकते हैं बुराड़ी की ओर और जान सकते हैं और भी सारी जानकारी।
तो गोबर खाद वगैरह भी आप सेल करते हैं क्या?
हाँ, थोड़ी बहुत चीज़ें जो हम खुद बनाते हैं, जो हमारे साथ ट्रेनिंग ले रहे हैं उनको हम दे रहे हैं अभी, और उनका रिजल्ट वो खुद ही बताते हैं कि सही है, तो मुझे भी अच्छा लगता है, खुशी होती है।
तो किसी को लेना हो तो आके यहाँ ले भी सकता है।
हाँ, ले सकते हैं, आ सकते हैं जी।
अच्छा, आ सकते हैं, ठीक है। बाकी ट्रेनिंग वगैरह भी आप देते रहते हैं?
अभी लॉकडाउन के समय में ऑनलाइन ट्रेनिंग चल रही है, तो आप घर बैठे ट्रेनिंग ले सकते हैं। और ये टाइम होती है हमारी शाम में सात से आठ बजे की, तो आप घर बैठे हमारे ऑडियो संदेश, वीडियो संदेश, टेक्स्ट मैसेज और आपके जो लाइव कोई क्वेश्चन होते हैं तो उसका मैं जवाब उसी समय देता हूं और आपकी शंका का समाधान भी कर देता हूं।
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत अच्छी चीज़ बताई आज।
जी, आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह से जब मैं आपके समक्ष उपस्थित हो जाऊंगा तो आपको भी फील होगा I like it. Thank you very much.
Thank you sir. तो गाइज़, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो यहाँ तक देखा है तो एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। और फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।